Hello kids! Today we will learn gender. Gender क्या होता है? Gender वो होता है जिससे हमें पता लगता है कि यह meal category का है कि female category का है. उसे हम gender कहते हैं. Gender four types के होता है. Masculine, Feminine, Common और Newton. Masculine में male के बारे में होता है. Feminine में female के बारे में होता है. Masculine gender. Masculine gender में सारी male की बाते होती है. Gents के बारे में, Boys के बारे में होता है, for example, Uncle, Uncle Boy है, King, Hero, Bull और Feminine Gender, Feminine Gender में हमेशा Girls और Ladies के बारे में बात होती है, उन्हें Feminine Gender कहते है Auntie, Heroine, Queen, Cow, These are Feminine Gender Third होता है हमारा Common Gender, Common Gender में दोनों बाते होती है लेकिन इसमें पता नहीं लगता है कि यह Male है कि Female है, उसे हम Common Gender कहते है Leader, Leader से हमें पता नहीं लगता है, यह Girl Leader है कि Boy Leader है Student, Student से भी पता नहीं लगता है कि यह Boy Student है कि Girl है Pilot से भी पता नहीं लगता है, यह Boy है कि Girl है Fourth होता हमारा आता है Neutral Gender नीटरिए जेंडर में भी हम होगता है यह मेल है कि फीमेल है और इसमें जान भी नहीं होती फिररिक्जामपल्ट कार में इसमें जान नहीं होती इसलिए ne influen Total इसलिए परड़ांने